हेलो दोस्तों, aapka mere channel mein swagat hai। आज के वीडियो में जानेंगे कि चंपा षष्ठी की तिथि एवं पूजन का शुभ समय क्या है, इसका क्या महत्व है, सारी जानकारी आपको मेरी वीडियो में मिल जाएगी। इससे पहले यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो उसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एवं बेल बटन दबाना ना भूलें। पंचांग के अनुसार हर साल मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को चंपा षष्ठी व्रत रखा जाता है। इसे बैगन षष्ठी के नाम से भी जानते हैं। इस दिन भगवान शिव के साथ उनके बड़े पुत्र कार्तिकेय भगवान की पूजा करने का विधान है। इस दिन पूजा पाठ करने से सभी दुख दूर हो जाते हैं और भक्तों की सभी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। महाराष्ट्र में भगवान खंडोबा की पूजा का विशेष महत्व है। चंपा षष्ठी के दिन ही भगवान खंडोबा की विशेष पूजा की जाती है। खंडोबा बाबा भोलेनाथ के एक स्वरूप के रूप में पूजे जाते हैं। इस दिन को उत्सव के रूप में मनाया जाता है। आइए जानें चंपा षष्ठी की तिथि एवं शुभ मुहूर्त। चंपा षष्ठी जिसे मार्गशीर्ष मास की शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि 18 दिसंबर को पड़ रहा है। चंपा षष्ठी का शुभ मुहूर्त 17 दिसंबर को शाम पाँच बज के तैंतीस मिनट से शुरू होकर 18 दिसंबर को दोपहर तीन बज के तेरह मिनट पर इसका समापन होगा। इस दिन विशेष पूजा का शुभ मुहूर्त सात बज के सात मिनट से सुबह आठ बज के पच्चीस मिनट और सुबह नौ बज के बयालीस मिनट से ग्यारह बजे तक है। चंपा षष्ठी को शतभिषा नक्षत्र और वैधृति योग के साथ संयुक्त होने पर अधिक शुभ फल माना जाएगा इस समय पूजा करने का। आइए जानें चंपा षष्ठी का महत्व। चंपा षष्ठी पर भगवान शिव के खंडोबा स्वरूप की पूजा की जाती है, जो राक्षस के दमन के लिए भगवान शिव खंडोबा के अवतार में अवतरित हुए थे। कथा के अनुसार दो राक्षस भाई मल और मणि ने उनके अत्याचारों को खत्म करने के लिए भगवान शिव ने खंडोबा के स्वरूप में अवतार लिया था। शास्त्रों में बताया गया है कि चंपा षष्ठी के दिन भगवान शिव की उपासना करने से अज्ञानतावश में हुए पापों से मुक्ति मिलती है। साथ ही भक्तों को धन ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। मान्यता यह भी है कि इस दिन पूजा पाठ और व्रत करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है और पूर्व जन्म के पाप भी धुल जाते हैं। यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एवं बेल बटन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।